नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। सामुद्रिक शास्त्र में स्त्री और पुरुष के अंगों के आधार पर उनका भविष्य जानने की विधि का वर्णन किया गया है। सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार मनुष्य के दांत भी उसके विषय में बहुत कुछ बताते हैं। दांतों का आकार, दांतों का प्रकार, दांतों की संख्या, दांतों में गैप होना, एक ही स्थान पर दो दांतों का होना आदि प्रकार की स्थितियां मनुष्य से जुड़े कई राज खोलती है। आपको बता दें कि सामुद्रिक शास्त्र में मनुष्य के शरीर के सभी अंगों के विविध लक्षणों का वर्णन किया गया है। इसमें नासिका लक्षण, मुख लक्षण, नेत्र लक्षण, कपोल लक्षण, हस्त लक्षण आदि प्रकार के सभी अंगों के लक्षणों का वर्णन मिलता है। आज हम जानने वाले हैं मनुष्य के दांतों के लक्षणों के बारे में। भाग्यशाली स्त्री और पुरुष के दांत कैसे होते हैं और उनके क्या विशिष्ट प्रकार है। इसी के साथ ही समुद्रिक शास्त्र के अनुसार दांतों के बीच में गैप होना कोई साधारण लक्षण नहीं है। दांतों के बीच में गैप होने से कई महत्वपूर्ण संकेत मिलते हैं, जिसे आप सभी को अवश्य जान लेना चाहिए। तो चलिए जान लेते हैं समुद्रिक शास्त्र में किस प्रकार के दंत लक्षणों का वर्णन किया गया है। पर उससे पहले अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही वीडियो को एक लाइक करना ना भूले। समुद्रिक शास्त्र कहता है, द्वात्रिंशत् दशना यस्या सर्वें गोक्षीर पांडराः सर्वें शिखरिणः स्निग्धा राजभार्या च सा भवेत्। समुद्रिक शास्त्र के अनुसार दांतों का एक सार, सम और एक दूसरे से सटे हुए होना, न चौड़े और न पतले होना सबसे उत्तम माना गया है। इसके फलस्वरूप उत्तम जीवन, उत्तम स्वास्थ्य और धन संपत्ति से युक्त सुखमय जीवन मिलता है। किंतु यदि दांत आगे या पीछे होते हैं अथवा टेढ़े मेढ़े होते हैं तो यह सफलता को अवरुद्ध करते हैं। इसके फलस्वरूप मनुष्य को मानसिक पीड़ा, खिन्नता और क्रोध जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। ऐसे दांत वाले मनुष्य को सफलता पाने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है। तीसरी बात, यदि दांत मोती की तरह चमकदार होते हैं तो यह उत्तम जीवन और सौभाग्य का सूचक है। ऐसे दांत वाले लोग दीर्घायु होते हैं और सुख प्राप्त करते हैं। चौथी बात, दांतों का बहुत पतला होना। समुद्रिक शास्त्र के अनुसार दांतों का बहुत पतला होना अशुभ माना जाता है। पतले दांतों वाले लोग कुटिल, निर्मम और कपटी स्वभाव के होते हैं। ऐसे लोगों से सदैव ही दूर रहना चाहिए। पांचवी बात, दांतों की संख्या से भी व्यक्ति के भविष्य के बारे में पता किया जा सकता है। यदि किसी स्त्री और पुरुष के 31 या 32 दांत होते हैं तो ऐसे लोग धनवान और प्रतिष्ठित बनते हैं। और यदि किसी व्यक्ति के 30 दांत होते हैं तो उसे सुख और दुख का मिश्रित फल मिलता है।
यदि किसी व्यक्ति के उनतीस दांत होते हैं तो उसे मानसिक यातना, शारीरिक कष्ट और परिवार से दूरी सहन करनी पड़ती है। ऐसे लोग अपने परिवार से दूर रहकर काम करते हैं। चौथी बात, यदि किसी व्यक्ति के 28 दांत हो तो उसकी उन्नति बहुत ही धीमी गति से होती है, लेकिन उन्हें अपनी मनोवांछित सफलता अवश्य ही प्राप्त होती है। आइए अब जान लेते हैं व्यक्ति के दांतों में गैप होने का क्या अर्थ होता है। समुद्रिक शास्त्र के अनुसार जिन लोगों के दांतों में गैप होता है वे बहुत ही बुद्धिमान होते हैं। इनके पास अद्भुत प्रतिभा शक्ति होती है। ये लोग अपने जीवन में बहुत कामयाब भी होते हैं। इनका स्वभाव बहुत ही सरल और सहज होता है और ये परोपकार करने वाले होते हैं। दूसरी बात, जिन लोगों के दांतों के बीच में गैप होता है ऐसे लोग खुले विचारों वाले और समझदार होते हैं। ये दूसरों के दुख और उनकी पीड़ा को बड़ी ही आसानी से भाप लेते हैं। इनकी वाणी मधुर होती है और ये कभी दूसरों को कड़वे शब्दों में बात नहीं करते। समुद्रिक शास्त्र के अनुसार जिस व्यक्ति के दांतों में गैप होता है वे लोग दृढ़ निश्चयी होते हैं और हर कार्य को पूरी लगन और मेहनत से करते हैं। समुद्रिक शास्त्र के अनुसार अगर किसी स्त्री के सामने वाले दांतों में गैप होता है तो उन्हें वफादार और दयालु माना गया है। ऐसी औरतें अपने जीवन साथी के साथ कभी धोखा नहीं करती है। ये जीवन भर साथ निभाने वाली होती है। दांतों में गैप वाली महिलाएं अत्यंत भावुक मानी गई है। इन्हें धोखा, झूठ, पाखंड जैसी बातों से सख्त नफरत है। अक्सर लोग इनके अच्छे स्वभाव का फायदा उठा लेते हैं, लेकिन इन्हें उससे बड़ी तकलीफ होती है और वो ये बात कभी दूसरों को नहीं बता पाते हैं। समुद्रिक शास्त्र के अनुसार दांतों में गैप वाली महिलाएं विवाह के लिए सर्वोत्तम मानी गई है। इनसे विवाह करने वाले पुरुष सदा ही सुखी और समृद्ध जीवन जीते हैं। दांतों के बीच में गैप वाले लोग धन के अधिक लालची नहीं होते हैं। ये कभी दूसरों को धोखा देकर या दूसरों का धन चुराने का प्रयास नहीं करते। ये लोग मेहनत से जितना भी मिलता है उसी से संतुष्ट रहते हैं और पैसे कमाने के लिए कोई बुरा काम नहीं करते। तो इस प्रकार से समुद्रिक शास्त्र में दांतों के बीच में गैप होने का मतलब बताया गया है। क्या आपके भी दांतों के बीच में गैप है तो कमेंट करके अवश्य बताएं। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करें। कमेंट में जय मां लक्ष्मी अवश्य लिखें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।